मेरे नाम रेका है, मेरे उमर 26 वर्सिये है जब मैं 20 साल की थी, तब मुझे पोलियो हुआ था कि मेरे साथ क्या हो गया है, अब मेरे साथ क्या हो गया है जब मैं वहां से हॉस्पिटल से आया और मुम्मी बताती है, मुझे रोणा आता है कि मैं साप कितरा चलती थी, मगर मम्मी ने खुब मालिश करी, मुझे नमक के पानी में डालती थी, जैसे लोग बोलते थे, वैसे मेरे उम्मी करती थी, मम्मी कहती ही कि अगर कोई ये भी बोलेगा ना कि आपकी बच्चे के लिए आपको पाटी भी खाना पड़ेगा, तो मम्मी ने ये भी कहा कि मैं वो भी करने के लिए तैयार थी. जब मैं करीब नौ या दस साल के यू हूंगी और मेरी सिस्टरं चौदा साल के थी, उस टाइम पे मुझे ही अपनी सिस्टर को अपनी बाक साट पे पिदी पे उठा कर उसे सौज के लेके जाना होता था, वेट के बैलेंस करना भी मेरे बहुत मुश्किल होता था, लेकिन मैं हम दोनों सात में थे, एक दूसरे की हिम्मत बनते थे और वो मेरे को हिम्मत देती था और हम सात में सब्सक्राइब वो एक ऐसी हमती लड़की है उसको कभी देखके ऐसा नहीं लगता मेरको कि वो नौर में जो कर सकते वो नहीं कर सकती है मुझे प्राउड होता अपने मिगार्ब होता है कि मैंने अपना जीमन साथी बनाया वो खौन डिसेबल है वो और बच्चो को लेके जो आज डिसेबल है जिनको हल्की ज़र आते हैं बहुत चीज़े की ज़र आते है आज जो सब मेरी सिस्टर अंके ले करी है और उनको साथ लेके चार रही है किसी भी विकलान या अविकलाम व्यक्ति को हिम्मत नहीं हारना चाहिए हिम्मत करके ही अपने हौसले को और अपनी मंजिल को हम प्राप्त कर सकते हैं कैसे रुके मंजिल मुश्किल तो क्या गुंदला साहिल तो क्या अन्हा ये दिल तो क्या मुझे बहुत प्राउड है कि रेखा मेरी सिस्टर है